हेलो दोस्तों, आपका Rana Classes में स्वागत है। तो आज जेपीएससी से संबंधित महत्वपूर्ण अपडेट बताऊंगा, तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें। पसंद आने पर लाइक्स, नए लोग सब्सक्राइब और बेल आइकन पर बटन दबाना ना भूलें। तो पहले भी जेपीएससी के बारे में बताया था, तो कुछ लोग फेक न्यूज़ बता रहे थे, तो कुछ लोग नाराज़ होकर कुछ भी लिख रहे थे। लेकिन ये आज की पेपर आपको दैनिक जागरण का है, मैं खुद डाउनलोड किया हूँ इसको, तो देख सकते हैं आपकी झारखंड लोक सेवा आयोग जेपीएससी को चौथी बार छठी सिविल सेवा परीक्षा की पीटी का परिणाम संशोधित करना पड़ेगा। सुप्रीम कोर्ट ने जेपीएससी की शर्तों के में किए गए बदलाव को उचित नहीं मानते हुए प्रार्थी को मुख्य परीक्षा में शामिल करने का आदेश जेपीएससी और झारखंड सरकार को दिया है। प्रार्थी राकेश कुमार ने सुप्रीम कोर्ट में विशेष अनुमति याचिका दायर की थी। सुप्रीम कोर्ट में दायर याचिका में कहा गया था कि जेपीएससी ने छठी सिविल सेवा की परीक्षा के लिए जो विज्ञापन निकाला था, उसमें कहा गया था कि प्रारंभिक परीक्षा में 40 प्रतिशत अंक हासिल करने वाले उत्तीर्ण माने जाएंगे, लेकिन इसके बाद परीक्षा की शर्तों में बदलाव किया गया है। बदलाव के बाद दोनों पेपरों में 40 फीसदी अंक लाना अनिवार्य दिया गया कर दिया गया। प्रार्थी को प्रारंभिक परीक्षा में यह कहते हुए सफल घोषित नहीं किया गया कि उसने कुल 40 फीसदी अंक हासिल किया है। दोनों पेपर में 40 फीसदी अंक नहीं मिला। इसके खिलाफ उसने झारखंड हाई कोर्ट में याचिका दायर की थी। हाई कोर्ट ने सुनवाई के बाद याचिका खारिज कर दी थी। इसके बाद उसने सुप्रीम कोर्ट में एसएलपी दायर की। सुप्रीम कोर्ट में प्रार्थी का पक्ष रखते हुए अधिवक्ता सुचित्रा पांडे ने कोर्ट को बताया कि 40 फीसदी अंक हर पेपर में आना जरूरी नहीं है। प्रार्थी ने छह सवालों के जवाब को भी चुनौती दी, जिसे हाई कोर्ट ने खारिज कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने प्रार्थी को दलील स्वीकार किया। यह आदेश सिर्फ इसी मामले में लागू होगा। तो चौथी बार संशोधित होगा ये result, ये तो तय है। ये हेडलाइन भी है। और जो ये जो है अलग अलग मेन जो इसमें है कि अलग अलग जो कट ऑफ मांगा कि दोनों में क्वालिफाई, ये सही नहीं माना है। और जो प्रभात खबर का न्यूज़ है उसे भी पढ़ देता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट ने राज्य सरकार व झारखंड लोक सेवा आयोग को आदेश दिया है कि वह छठी सिविल सेवा मुख्य अपील परीक्षा में अपीलकर्ता राकेश को शामिल करे। अपीलकर्ता को दोनों पत्रों में 40 प्रतिशत से अधिक अंक प्राप्त हुआ, इसके आधार पर उन्हें सफल मानते हुए मुख्य परीक्षा में शामिल किया जाए। यह आदेश अन्य पर लागू नहीं होगा। कोर्ट ने एसएलपी स्वीकार कर लिया। मामले की सुनवाई जस्टिस आर एफ नरीमन व जस्टिस इंदु मल्होत्रा की खंडपीठ में हुई। इससे पूर्व प्रार्थी की ओर से अधिवक्ता सुचित्रा पांडे ने खंडपीठ को बताया कि चालीस प्रतिशत अंक कुल प्राप्त अंक के आधार पर होगा। प्रत्येक पेपर में चालीस प्रतिशत जरूरी नहीं है। यह बात राज्य सरकार के अधिसूचना व जेपीएससी द्वारा जारी विज्ञापन में भी स्पष्ट तौर पर लिखा हुआ है। झारखंड हाईकोर्ट व सुप्रीम कोर्ट में प्रैक्टिस कर रही अधिवक्ता सुचित्रा पांडे ने बताया कि प्रार्थी राकेश कुमार ने जेपीएससी द्वारा छठी संयुक्त सिविल सेवा परीक्षा प्रारंभिक परीक्षा के जारी मॉडल उत्तर कुंजी छह प्रश्नों के उत्तर को चुनौती दी थी। उन्होंने झारखंड हाईकोर्ट में याचिका दायर की थी। हाईकोर्ट ने एकल पीठ ने याचिका खारिज की थी। इसे प्रार्थी ने अपील दायर एकल पीठ के आदेश को चुनौती दी। अपील याचिका भी खारिज हो गई है। प्रार्थी ने सुप्रीम कोर्ट में अपील दायर कर झारखंड हाईकोर्ट के आदेश को चुनौती दी। तो मतलब ये हुआ क्वेश्चन जो है उसकी जो कि वो खारिज हो गई है, वहाँ भी क्वेश्चन की जो अपील है छः क्वेश्चन की, लेकिन जो है ये उसमें आदेश दिया है कि छठी सिविल मुख्य परीक्षा में अपील करता राकेश कुमार जो हैं उनको सिर्फ शामिल करना जाए, किया जाए। तो इसके आधार पर ये नहीं कहा जा रहा है कि मतलब सारे result है जो कि अभी क्लियर नहीं है कि इस आदेश के बाद क्या होगा, तो ग्यारह हज़ार result आएगी या सिर्फ इन्हीं इन्हीं इससे तो स्पष्ट हो रहा है कि सिर्फ जो अपील करता है उसी को सिर्फ परीक्षा में भरने का दिया जाए। अगर ऐसा दिया जाता है तो ठीक है, ये कोर्ट का आदेश है, लेकिन और लोगों को भी प्रयास करना चाहिए इसी आदेश के आधार पर कि जिससे कि जब एक आधार बन गया तो इससे आप कोर्ट मान लीजिए कि अगर जेपीएससी नहीं फिर से पुनः संशोधित result निकालता है तो फिर आप कोर्ट में जा सकते हैं। तो ये आप जेपीएससी से भी आप क्लियर कर लें कि ये क्या सिर्फ एक ही का result निकलेगा या पूरी है जो कि जिनका result नहीं हुआ वो ग्यारह हज़ार और निकलेगा। तो इसी खबर के साथ धन्यवाद।